गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज मेरा टॉपिक है kirchhoff's law. यस हम लोग आज kirchhoff's law को समझेंगे बहुत अच्छे से। आ, मैंने आपके बोर्ड में कि मिस्टर किरचॉफ्स का फोटो भी डाल दिया है, गुस्ताव रॉबर्ट किरचॉफ्स। यस, इनका पूरा नाम था, जर्मन साइंटिस्ट थे और इन्होंने बहुत ही कमाल की, कमाल के नियम बनाए और इसी नियम के आधार पे आज हम लोग ELECTRICAL circuit सॉल्व कर पाते हैं। तो क्या था इनका नियम, वो आज हम लोग बहुत अच्छे से धीरे-धीरे समझेंगे। किरचॉफ्स के नियम को यहाँ पर आज हम लोग पढ़ने आए हैं। तो, अ, जो गुस्ताव किरचॉफ है, इन्होंने दो नियम दिए। पहले तो बताइए सर कि किसके लिए काम किया इन्होंने? तो ELECTRICAL circuit को सॉल्व करने के लिए इन्होंने, ठीक है, क्या बोला? ELECTRICAL circuit या ELECTRICAL नेटवर्क को सॉल्व करने के लिए। यदि बड़े नेटवर्क हैं उसमें उसको कैसे हम उसमें current कैलकुलेट करेंगे, कैसे voltage कैलकुलेट करेंगे, इसी के लिए किरचॉफ्स ने दो नियम बना के दिए और इन्हीं दो नियम से पूरा का पूरा ELECTRICAL circuit आराम से सॉल्व हो जाता है। दोनों नियम का नाम बहुत अच्छे से जानते हैं आप, शॉर्ट फॉर्म में आपको बहुत बार बोला गया होगा या नहीं बोला गया तो मैं बोलता हूं। एक का नाम है kirchhoff's voltage law और एक का नाम है kirchhoff's current law. यस, एक का नाम है kirchhoff's voltage law, short form में आज के बाद बोलिएगा के वी एल। क्या बोलिएगा? के वी एल। और kirchhoff's current law को आज के बाद बोलिएगा kcl। यस, हम लोग के पास दो नाम है, यानी शॉर्ट फॉर्म में एग्जाम में केवीएल और kcl के नाम से आ सकता है, एकदम यही नाम से आएगा, केवीएल या kcl। एक्सप्लेन केवीएल, या डायरेक्ट क्वेश्चन दे सकता है kirchhoff's law को एक्सप्लेन कीजिए। जैसे ही kirchhoff's law पूछेगा तो इसका मतलब आपका दोनों लॉ को लिखना जरूरी है। ऐसा नहीं कि सर kirchhoff's law में एक ही लॉ होता है, ऐसा नहीं, दो लॉ है तो दोनों लॉ को लिखना है। तो kirchhoff's law एग्जाम में बहुत ही फेमस है, आएगा। चलिए मैं पढ़ देता हूं क्या लिखा हूं। Kirchhoff's was a German scientist which give two law related with electrical circuit. Electrical circuit से रिलेटेड यानी उनको सॉल्व करने के लिए इन्होंने दो नियम बनाए। एक का नाम रखा kirchhoff's voltage law और एक का नाम रखा kirchhoff's current law. ठीक है, अब सर kirchhoff's voltage law क्या होता है और kirchhoff's current law क्या होता है, इसको समझते हैं। बहुत अच्छे से मैं धीरे-धीरे लेके जाऊंगा, जो जो पॉइंट जहां-जहां बोलूंगा बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको अच्छे से हाईलाइट कर लीजिएगा और वो एग्जाम के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। चलिए सबसे पहले कोई एक लॉ को हम लोग पढ़ते हैं। हम लोग kirchhoff's current law या kirchhoff's voltage law, किसी एक लॉ को डिटेल समझते हैं। आइए सबसे पहले हम kirchhoff's current law को समझा रहे हैं, फिर kirchhoff's voltage law। कोई भी लॉ एग्जाम में समझा सकते हैं, ऐसा नहीं कि किरचॉफ, एक लड़का हमसे बात करने लगा, बोला सर नहीं नहीं ये बताइए पहला नियम कौन सा था। ऐसा कहीं नहीं है कि kirchhoff's voltage law first law है और kirchhoff's current law second law है, ठीक है, ऐसा कहीं लिखा नहीं है। हाँ, इन्होंने दो नियम दिए, kirchhoff's current law और kirchhoff's voltage law। आप किसी भी को भी पहला नियम बना सकते हैं, किसी को भी एग्जाम में पहला नियम बना के लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर kirchhoff's current law को फर्स्ट लॉ बना रहा हूँ, ये मतलब इसी को मैं समझाने जा रहा हूँ, फिर kirchhoff's voltage law भी समझाऊंगा।
तो सर kirchhoff's current law, सबसे पहले तो kcl का full form kirchhoff's current law होता है, यानी पहला लाइन यही लिखिए kcl, ठीक है, kcl stands for, stands for क्या, Kirchhoff's, kirchhoff's current law, kirchhoff's current law. kcl का फुल फॉर्म क्या होता है, kirchhoff's current law. दूसरा इंपॉर्टेंट बात, ये kirchhoff's current law हमेशा किसी भी नेटवर्क या किसी भी सर्किट के नोड में लगाया जाता है। क्या, हाँ, कहाँ लगाया जाता है, नोड पे लगाया जाता है, ठीक है, कहाँ लगाया जाता है, नोड पे, नोड या जंक्शन किसी पे भी आप लिख सकते हैं। This law, this law is applied, this law is applied at, at any node, any node और जंक्शन, एनी नोड और जंक्शन ऑफ, ऑफ सर्किट। यस, किसी सर्किट के कहाँ लगाया जाता है, क्या अंडरलाइन करना है यहाँ पर, किसी एनी नोड पे, कोई भी नोड पे लगाएँगे और या एनी जंक्शन पे लगाएँगे, कोई भी जंक्शन पे या कोई भी नोड पे हम क्या लगाएँगे, क्या लगाएँगे, तो kcl लगाएँगे। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था kcl कहाँ पर लगाया जाता है, तो kcl नोड में लगाया जाता है या जंक्शन पर लगाया जाता है, नोड पर लगाया जाता है या जंक्शन पर लगाया जाता है। kcl का फुल फॉर्म हो गया kirchhoff's current law. धीरे-धीरे आराम से पॉइंट्स को नोट करते हुए धीरे-धीरे पढ़ना है। अब सर इसका नियम, स्टेटमेंट बताइए, इसका पूरा नियम लिख के दिखाइए। तो मैं लिखते जा रहा हूं, ठीक है। <clears throat> दिस लॉ स्टेट्स दैट, तो मैं बड़ा है इसलिए मैं थोड़ा वीडियो को पॉज कर दे रहा हूं। आइए, मैंने लिख दिया, ठीक है। तो बहुत अच्छे से स्टेटमेंट को पढ़िए, धीरे-धीरे मैं पढ़ूँगा। मैं लिखने, इतना लिखने में टाइम जाता, आप वेट करते तो वीडियो लंबा होता उससे, इसलिए मैंने पहले लिख दिया, अदरवाइज मैं लिख के ही पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो आइए मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। दिस लॉ स्टेट्स दैट, मतलब यह नियम कहता है कि at any node, important point है, एट एनी नोड और जंक्शन, मैंने पीला रंग से पहले ही मेंशन कर दिया है, एट एनी नोड और जंक्शन, किसी नोड या जंक्शन पर, किसी दूसरे चीज पर नहीं, किसी नोड या जंक्शन पर, sum of all current, sum, sum माने जोड़ होता है, सभी, सभी धाराओं का जोड़, कहां पर, नोड पर या जंक्शन पर, नोड पर या जंक्शन पर सभी धाराओं का जोड़, ठीक है, क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। सर क्या बोले थे किरचॉफ साहब, बोले थे कि कोई नोड पे खड़े हो जाओ, तो ठीक है, सर्किट बनाएँगे हम लोग, अभी बना के दिखाएँगे। उसके नोड पे, नोड बताए थे हम आपको, नोड भी पढ़ चुके हैं, तो नोड पे खड़े हो जाइए। नोड पे जितने भी current जो आ रहे हैं या जा रहे हैं, जो भी current होंगे सभी को जोड़ना है, सभी के वैल्यू को जोड़ना है, सभी के मान को जोड़ना है। जोड़ने पे आपका मान क्या हो जाएगा, हो जाएगा। इक्वल टू क्या हो जाएगा? ज़ीरो। ये हम नहीं बोल रहे हैं, ये किरचॉफ साहब का कहना है, ठीक है। एक ऐसा कहावत नहीं सुने हो, इस दुनिया में जब आते हो तो कुछ लेके नहीं आते हो और जाते हो तो कुछ लेके नहीं जाते हो, फाइनली ज़ीरो हो जाता है, है ना? ऐसा होता है ना, ये वाला बात इस नियम में लागू होता है। बोले भाई जितना current इलेक्ट्रॉन current के रूप में आएगा उस नोड पे, बाद में कैसहू करके उतना ही इलेक्ट्रॉन या उतना ही current निकले, ये नहीं कि आके रह जाएगा वहीं पर, ऐसा नहीं होगा। उस नोड पे आया है कहीं से current तो उसी नोड से कहीं ना कहीं निकलेगा, तो टोटल current का मान ज़ीरो होगा। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा जो बात बोल रहा हूँ, वेयर जहाँ पर आने वाले current, उस नोड पे आने वाले current होंगे, जाने वाले current भी हो सकते हैं, तो आने वाले current is taken positive and, ठीक है, जाने वाले current यानी outgoing current, incoming current is taken positive, incoming को पॉजिटिव लीजिए और आउटगोइंग को नेगेटिव लीजिए। लेकिन एक बच्चा ऑब्जेक्ट कर दिया, नहीं हम ऐसा नहीं लेंगे, तो, तो किरचॉफ साहब बोले कोई बात नहीं, वाइस भरसा लिख दो। वाइस भरसा मतलब, मतलब भाई तुमको जो मानना है मानो ना। जैसे आने वाले को प्लस मानोगे तो जाने वाले को माइनस तो मानना ही पड़ेगा। हाँ सर, अगर तुम बोलोगे नहीं आने वाला को हम माइनस मानेंगे तो जाने वाला प्लस, आने वाला को प्लस तो जाने वाला को माइनस। तुमको कोई ना कोई मानना है, तुमको जो अच्छा लगता है वो मानो, एकदम वो फ्री कर दिए, ठीक है। लेकिन इतना तय है कि आने वाला को माइनस मानोगे तो जाने वाला को प्लस मानोगे ही मानोगे। हाँ सर, ये तो सही बात है। तो वही बात बोला हूँ, इसलिए वर्ड यूज करते हैं वाइस वर्सा। मतलब ये जो मैंने ग्रीन कलर से लाइन लिखा है इसको उल्टा भी आप अगर आप लिखेंगे तो कोई गलत नहीं होगा, इसीलिए शब्द यूज कर लिया जाता है वाइस वर्सा। अब आते हैं इसी को मैं इतना लंबा सा लाइन जो है, ठीक है, इतना लंबा सा जो स्टेटमेंट है इसको एगो छोटा सा एक्सप्रेशन में लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए कैसे लिख सकते हैं, हम आपको लिख के दिखा रहे हैं, आप हंसीएगा, ठीक है। At any, at any node, बस इतना ही लिखिए, एट एनी नोड, किसी नोड पर सिग्मा current यानी आई बराबर जीरो, बस हो गया सर। अरे हो गया, इतना ही तो है, ठीक है। इतना ही लिख देने से इतना लंबा चौड़ा जो लाइन है, लंबा चौड़ा का काम हो गया। यानी सिग्मा मतलब जोड़ होता है, समेशन होता है, इसको समेशन बोलते हैं, जोड़ बोलते हैं, और आई मतलब सभी धाराओं का जोड़ हो गया, कहाँ पर, नोड पर, ठीक है। और उसका मान कितना बोला है किरचॉफ साहब, जीरो होता है। यही हम लोगों को बताना था कि ये था kirchhoff's current law. लेकिन अभी खत्म नहीं हुआ, अरे बहुत सारी बात है, ये तो kirchhoff's current law पढ़े आप, अभी इसको साबित करके दिखाइए सर, एक सर्किट में बना के दिखाइए, फोटो बता, फोटो में जा करके एग्जाम्पल दिखाइए। तो मैं वो सारी चीजें अब करने वाला हूँ, मेरे साथ चलिए एकदम। थोड़ा सा इसको और छोटा कर दें ताकि एक आध दो पॉइंट और इसमें अट जाए, उधर भी छोटा हो जाए, है ना। हाँ थोड़ा छोटा हो जाएगा तो अच्छे से मैं इसको इधर शिफ्ट कर दूंगा। चलिए, उम्मीद है ठीक ठाक दिख रहा होगा, ऐसा नहीं कि हाँ ठीक है, ठीक है। तो हम लोग kirchhoff's current law को यहाँ पर पढ़े, सीख लिए।
अब एक लड़का क्या कहता है, एक लड़का बोलता है सर क्या मैं इसको दूसरे शब्दों में लिख सकता हूँ? हाँ, क्यों नहीं लिख सकते हैं। चलिए एक हम अपना भाषा का प्रयोग करते हैं। तो देखिए अपना भाषा भी आप एग्जाम में मेंशन कर सकते हैं, गलत नहीं होता, अपने शब्दों में ही तो एग्जाम में लिखना होता है। तो मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, एक एक अपना परिभाषा बना रहा हूँ, ठीक है। At at any node, at any node और जंक्शन, एट एनी नोड और जंक्शन, ठीक है। मैं और एक, एक जोड़ सकता है इन एनी ELECTRICAL circuit, ऐसे भी जोड़ सकते थे, नहीं जोड़े। एट एनी नोड और जंक्शन, इसी नोड और जंक्शन पे, ठीक है, एट एनी नोड और junction, sum of, sum of all, all incoming, sum of all incoming, incoming current, incoming current and outgoing current, outgoing, outgoing current, outgoing current is, is equal to, is equal to zero. Sir वही बात है, लेकिन उसको भाषा बदल दिए, ठीक है। वेयर लिखना होगा यहाँ पर, बात बताना होगा, इसे नहीं छोड़ दीजिए। वेयर, जहां पर, where incoming current, incoming, incoming current, incoming current is taken, is taken, taken positive and outgoing current, outgoing, outgoing current, outgoing current is taken, is taken negative. क्या नेगेटिव? और वाइस वर्सा, बताया था ना, वाइस वर्सा मतलब मैं क्या किया उसी को थोड़ा सा, मतलब क्या बोले, एडवांस भाषा है। अरे एडवांस नहीं है यार, अंग्रेजी अंग्रेजी समझने वाले पे डिपेंड करता है। मेरे लिए भी आसान है, मेरे लिए भी आसान है, तुमको जो अच्छा लगता है वो लिख दो, तो दोनों में से कोई भी लिख सकता है। चलिए मैंने आपको खाली बताया कि कभी भी कोई परिभाषा, इस तरह की परिभाषाओं को एकदम अपनी भाषा में मना के लिख सकते हैं, लेकिन इतना भी नहीं डल अंग्रेजी लिखना है कि सर कुछ समझे नहीं आया, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। ओके, तो यहाँ तक हो गया सर kirchhoff's current law का हम लोग डेफिनेशन किए। अब इसको थोड़ा यहाँ से ऐसे कर देते हैं। अब हम लोग इस पे कुछ इंपॉर्टेंट बात को समझते हैं, क्योंकि जो बातें मैंने लिखाई इसको सर सर्किट में तो समझना पड़ेगा ना, यस सर्किट में एक समझते हैं। चलिए सर्किट एक बनाते हैं हम, बहुत सुंदर सा सर्किट आपके सामने मैं बनाने जा रहा हूँ। एक सर्किट बनाते हैं, देखिए यहाँ एक रेसिस्टेंस हो गया, यहाँ भी एक रेसिस्टेंस हो गया, यहाँ भी एक रेसिस्टेंस हो गया, ठीक है। यहाँ से ऊपर एक रेसिस्टेंस ले लेंगे, इधर भी एक रेसिस्टेंस ले लेंगे, इसके साथ मिला देंगे। यहाँ एक रेसिस्टेंस ले लेंगे, यहाँ एक रेसिस्टेंस ले लेंगे, यहाँ एक बैटरी से जोड़ देंगे। ये देखिए हम अपने मर्जी से सर्किट बना रहे हैं। यहाँ एक रेसिस्टेंस ले लेंगे और यहाँ एक बैटरी से जोड़ देंगे।
देख लीजिए, मैं बहुत बड़ा सर्किट नहीं बनाया हूँ, और भी बड़े बड़े सर्किट्स होते हैं, ठीक है, कहीं भी। तो अब सब सुनिए, इसमें नोड कहाँ कहाँ है, पहले नोड को पहचानिए। देखिए ये नोड होगा, हाँ सर होगा, इसका नाम इलाहाबाद देंगे। क्या नोड होगा? हाँ सर इलाहाबाद बनारस होगा। इसका नाम कानपुर होगा, हाँ सर कानपुर ले लेते हैं। ये यहाँ भी नोड होगा, ठीक है, A B C D Delhi, यहाँ ले दीजिए एर्नाकुलम, यही एर्नाकुलम यहाँ पर दे दीजिए एर्नाकुलम, ठीक है, ये फरीदाबाद, ठीक है, ठीक है, गाजियाबाद, यहाँ भी नोड होगा, दो एलिमेंट मिल रहा है, देख लीजिए, ठीक है, ये हरियाणा, और तो कहीं नहीं होगा, जहां मन करता है बचा हुआ लिख लीजिएगा। तो कह क्या रहे हैं सर, ठीक है, किसी भी नोड पे हमें बात कर रहे हैं भारती सर, हाँ सर किसी भी नोड पे, यहाँ एक नोड है, यहाँ एक नोड है, गुलाबी कलर से बना दे रहा हूँ, यहाँ एक नोड है, यहाँ एक नोड है, यहाँ एक नोड है। नोड कैसे पहचानते हैं? जहाँ दो गो एलिमेंट मीट करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नोड बोलते हैं। तो नोड बहुत सारा मैं गुलाबी कलर से दिखा दिया। किसी भी नोड पे आने वाले current और जाने वाले current का मान का जोड़ जीरो होता है, यह मैं नहीं बोल रहा हूं, ठीक है। अभी मेरे को नहीं मालूम कितना कितना voltage है, नहीं मालूम, नहीं मालूम, कहाँ भी हमको कहाँ पता है, लेकिन फिर भी current तो बहेगा ना सर, current ऐसा थोड़ी जो कि नहीं बहेगा। हाँ सर current बहेगा ना इसमें। तो चलिए इसमें current इधर जा रहा है, देख लीजिए इधर जा रहा है, ऐसे गया current गया। इस current का नाम हम दे दिए I one. अभी सर इस सबका वैल्यू काहे नहीं दे रहे हैं? वैल्यू अभी दे देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दे भी दीजिए आप दो चार छह आठ दस बीस इक्कीस पचास साठ सौ, तुमको जो मन करता है रख दो। हाँ लेकिन current तो फ्लो करेगा, हाँ करेगा। ये नहीं पता कि कौन किधर से आ रहा है, इसके लिए भी आगे के क्लास को कंटिन्यू देखिएगा तो ये मैं बता दूंगा कि किधर से current आएगा किधर से current जाएगा, ठीक है। चलिए फिलहाल अभी भारती सर का बात मान लीजिए, इधर से आ रहा है, ठीक है, इधर current जा रहा है, ठीक है, इधर current जा रहा है और इधर भी current जा रहा है, ध्यान दीजिए जाने वाला current बना दिए, इसका नाम I one दे दिए, इसका नाम आई टू दे दिए, इसका नाम I three दे दिए, इसका नाम आई फोर दे दिए, चार current मैंने बना दिया, ठीक। और यही नोड मैं लेना चाह रहा हूं, सी नोड। सर सी क्यों, कोई और नोड तुमको जो मन करता है कहीं भी ले जाओ, ठीक है, तुमको जो अच्छा लगेगा वहां बोलोगे, ठीक है, हम कर देंगे। चलिए इसी को देखिए, ये current यहां से जा रहा है, current का नाम कितना होगा आई टू, तो इधर आया कितना आई टू, यहाँ कितना आ रहा है बाबू आई टू आ रहा है। इधर से कौन current आ रहा है देख लो, आई टू, सॉरी हाँ इधर से आ रहा I three आ रहा है, I three, यहाँ I three आ रहा है, देख लेना, ठीक है, I three, तो यहाँ सॉरी आ नहीं रहा I three, ठीक है, यस सर। अब देखिए यहां मान लो एक नया current आ गया, यहां पर नाम ले लेते हैं आई फाइव, ठीक। चलिए बहुत सारा नोड पे आप तुम चल सकते हो, और भी नोड है, हम सब नोड पे बनाने लगेंगे तो एकदम पेचीदा हो जाएगा फोटो, हम किसी एक नोड पे दिखाना चाहते हैं। तो मैं क्या बोल रहा हूं, at at node at node C, सी पे चलो, ये देख कानपुर, कानपुर पे तुमको ट्रैफिक पुलिस की तरह खड़ा हो जाना है, एकदम ऐसे खड़े हो जाइए पीछे में, कहाँ पर, नोड पर, ठीक है। किताब में कैसे रहता है वो भी दिखा देते हैं। देखिए कानपुर ऐसे हो गया, कानपुर यहाँ हो गया जी, एक इधर से आ रहा था तार, एक उधर से जा रहा है तार, एक इधर है और एक इधर है, ऐसे दिख रहा है, ठीक। अब इसमें गौर से देखिएगा current कौन कौन में आ रहा है, तो सर इधर current आ रहा है, इस current का नाम I one है। सर इधर current जा रहा है, इस current का नाम आई टू है। सर इधर current जा रहा है, इस current का नाम I three है। सर एक current इधर जा रहा है, इस current का नाम आई फोर है। सर चार गो current हो गया। तो अब आप यहाँ खड़ा होकर देखिए कौन कौन current आ रहा है, कौन कौन जा रहा है। अब आपको ही बताना है कि आपको मैंने बोला था कि आने वाले को प्लस मानिए, जाने वालों को माइनस, या उल्टा भी मान सकते हैं, तुमको जो अच्छा लगता है मानो। तो मैं आने वाले को प्लस मान रहा हूं, आने वाले को प्लस, मेरी मर्जी, मेरी मर्जी, मेरा बोर्ड, मेरा मार्कर, इसलिए हम अभी अपनी मेरी मर्जी चलाएंगे। तुम्हारा कॉपी तुम जब लिखने लगोगे तुम्हारा मर्जी चलेगा, हम कुछ नहीं बोलेंगे। चलिए, तो आने वाला current को हम प्लस लेके चल रहे हैं, यानी I one को हम प्लस ले लिए। उसके बाद ये जाने वाला current है, इसको माइनस लिखेंगे आई टू, ये भी बाहर जा रहा है सर, कैसे पता चलता है? तो आप यहाँ खड़े हैं तो देखिए जाते हुए दिख रहा है, माइनस I three, यहाँ भी जाते हुए दिख रहा है, माइनस आई फोर, और बराबर हम नहीं बोले थे जीरो। ये किरचॉफ साहब का कहना था कि सबको जोड़िए घटाइए, जो भी उसका मान है साइन के साथ, उस सब का मान जीरो होगा। ये मैंने नहीं कहा था, किरचॉफ साहब का कहना है। उन्होंने बहुत अच्छे से इसका एक्सपेरिमेंटल प्रूफ किया है, इसलिए अभी तो प्रूफ नहीं पढ़ा रहे हैं, लेकिन उन्होंने पूरा साबित किया था, इसलिए इनके नियम को सर्किट्स में लाया गया। तो ये था किसी नोड पे। एक लड़का बोला नहीं सर हमको ई नोड पे बताइए तो, चलिए तो हम ई नोड पे भी बना सकते हैं। At node, at node E, E node पे चलिए, ई नोड पे जाइए बाबू, ई नोड पे, ई नोड पे देखिए तो यहाँ है तीन गो पॉइंट है, एक current आ रहा है, ये current आ रहा है, जा रहा है, ये आ रहा है, ये आ रहा है, जा रहा है। अरे आने वाले current को प्लस लो, कौन कौन होगा? I three plus I two minus I five बराबर कितना हो जाएगा? जीरो। इस तरीके से आपके पास यहाँ भी बन गया। तो किसी भी नोड पे काम होता है, किसी भी नोड पे काम होता है। At any node incoming current plus outgoing current is equal to zero, यानी sum of all current at any node equal to zero. ये था kirchhoff's current law. रुकिए, अभी खत्म नहीं हुआ है, बहुत सारी बातें हैं मेरे को करनी आपसे। आप भागना चाहते हैं बहुत जल्दी, धीरे धीरे चलिए आराम से, ठीक है। मैं आपको एकदम स्लो मोशन में ले जा रहा हूँ, थोड़ा ऊपर करते हैं ताकि इसको, इसको जो है आप थोड़ा साइड में रखें। कुछ पॉइंट्स हैं मेरे को देना है आपको लिखने की जगह बना रहा हूँ।
चलिए, उम्मीद है दिखाई दे रहा होगा, मैं देख लेता हूँ। हाँ सर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ के बाद कुछ मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट, और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट करके लिखिए। ये नोट 2000 का है, अब 2000 का नोट चलता नहीं है, सबसे बड़ा नोट, कोई बात नहीं, लेकिन नोट ऐसा कीजिएगा कि ये एग्जाम पर्पस के लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट होगा। इससे ढेर सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेंगे, ढेर सारे क्वेश्चंस को डायरेक्टली बोला जाता है, ठीक है, इसी से डायरेक्ट क्वेश्चन दे देंगे। बोलेगा लड़ जाएगा ना क्वेश्चन, उस दिन बोलेगा अरे सर सही बोले थे आप, एकदम सही नहीं बोले थे, एकदम सही बोले थे। चलिए पहला, पहला पॉइंट, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, पहला पॉइंट क्या बोल रहे हैं, ठीक है, KCL, KCL, KCL is always, always applied, applied at node, at node और जंक्शन। ये तो पहले ही बता दिए हैं सर, कोई बात नहीं, नोड, नोट में फिर से एक बार आ गया। या हमेशा, ठीक है, कहाँ लगता है बाबू, नोड और जंक्शन पे लगता है, याद रहेगा, ठीक। It is also called, it is, it is also called, also called point law. क्या बोलते हैं इसे, पॉइंट लॉ भी कहते हैं। एक नाम तो kcl पढ़े ही थे, यानी उसका पूरा नाम kirchhoff's current law था ही, इसका एक और नाम होता है पॉइंट लॉ, याद रहेगा, इसे पॉइंट लॉ भी कहते हैं। यस, इसे पॉइंट लॉ भी कहते हैं। सर एक और, और एक है लगता है पॉइंट, एकदम एक और पॉइंट है, एकदम सही समझे, एक पॉइंट और लिखते हैं, ठीक है। This law, this law works, this law works on the principle of, on the, on the principle of, on the principle of conservation, on the principle of conservation of charge, conservation of charge. Yes sir, नहीं समझे नहीं, हम भी नहीं समझे थे, घबराइए नहीं, मैं एकदम आराम से समझा रहा हूं। Principle of conservation of charge, ठीक है, आवेश के संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है। ये तो सर हिंदी बता दिए, समझे कहाँ, मैं समझाने की कोशिश करता हूँ, पूरी अच्छे से समझाऊंगा, धीरे धीरे समझाऊंगा। इस पॉइंट्स को इतना बार रटिए, मैं ऐसा बोलूं तो कह ले, कह देता हूं कि इस पूरे, अ, टॉपिक का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये वीवीआई पॉइंट है। और एक दिन का नहीं, अगर जब तक आप जेई नहीं बन जाते हैं, जब तक आप एग्जाम दे रहे हैं, तब तक ये पॉइंट को हर एग्जाम से पहले पढ़ के जाइएगा, ठीक है।
कोई ना कोई एग्जाम में, हर एग्जाम में आइए जाएगा, इसे हम कैसे जानते हैं, कोई ना कोई एग्जाम में आ जाएगा। उस दिन बोलिएगा सर आपने सही कहा था, एकदम इस लाइन को तो पढ़ के जाइए। ऐसे तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये पॉइंट बहुत इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इतना बार बताया जाता है, बोला जाता है ना कि आदमी को याद होता है, लेकिन वाला पॉइंट को सब बच्चा ध्यान नहीं देता। इस सिद्धांत पे kcl पे का, काम करता है तो ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, ठीक है, क्या कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, समझे नहीं सर, अब समझाइए, सुनिए। चार्ज मतलब आवेश। अब एक बिंदु पे देखो, बिंदु पे मान लो इधर से current आ रहा है, current आ रहा है मतलब current कैसे फ्लो करता है जी, ठीक से बताना, current किसे कहते हैं? आवेश के प्रवाह को, यानी इलेक्ट्रॉन के प्रवाह से current उत्पन्न होता है, सही है। इसका मतलब इधर current आ रहा होगा तो इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा होगा, कितना current आ रहा होगा, मान लो पांच एम्पियर, तो उसके अनुसार से चार्ज तो होगा, पांच करोड़ चार्ज इधर जा रहा है, ठीक है, पांच करोड़ चार्ज। अब यही पांच करोड़ चार्ज इधर से तीन जगह से आ रहा होगा, इधर से, इधर से, इधर से, मतलब इधर से एक करोड़, इधर से दो करोड़ और इधर से भी एक करोड़, दो करोड़, दो करोड़, दो करोड़ और एक करोड़, टोटल मिला के पांच करोड़ चार्ज हो गया। वो पांचों करोड़ चार्ज इतने रास्ता से आया और इस रास्ते से निकला, मतलब जितना चार्ज दूसरे जगह से आ रहा होगा उतने ही चार्ज वो उस दूसरे रास्ते से निकले। यस, मतलब चार्ज कहीं से उत्पत्ति नहीं हुई सर, रास्ता में खाली सब लोग आ रहे हैं, इधर से बीस आदमी आया, इधर से तीस आदमी आया, इधर से पचास आदमी आया, ठीक है, सब मिला के एक और रास्ता बना दिया अस्सी आदमी का, तो इधर से अस्सी आदमी लिखा, तो आदमी का संरक्षण हुआ, मतलब ना तो आदमी बढ़ा ना तो आदमी घटा, जितना आदमी था उतना ही आदमी आया, उतना ही आदमी गया। यही है आवेश के संरक्षण का सिद्धांत। मतलब यहाँ पर चार्ज कंजर्व रहता है, कंजर्व मतलब संरक्षित रहता है, चार्ज बढ़ता भी नहीं है घटता भी नहीं है, ठीक है, सिर्फ जितना आ रहा है चार्ज वही यहाँ से निकले। अभी कोई जरूरी नहीं है कि सर तीन गो से हमेशा आएगा, एक गो से निकलेगा, बच्चा हमेशा इसी को रट लिया, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। दो गो रास्ता से आएगा, दो गो से निकलेगा, तीन गो से आए, ती-, एक गो से आएगा, तीन गो से निकलेगा, कुछ भी हो सकता है, सर्किट देखने के बाद पता चलेगा। तो इस तरीके से मैंने आज आपको kirchhoff's current law समझाया, पूरे एक बोर्ड में kirchhoff's current law है, बहुत अच्छे से इसको नोट कीजिए और बाबू इतना अच्छा से इसको पढ़िए कि एक भी क्वेश्चन ना छूटे। मैं जानबूझ करके एकदम धीरे-धीरे बता रहा हूँ, एकदम जनरली जब मैं कॉम्पिटिटिव और हायर लेवल में पढ़ाता हूँ ना, तो ये जो है आपको एक दस मिनट का क्लास है, दस मिनट भी नहीं लगता हम लोगों को, पूरा केवीएल kcl खत्म, लेकिन आपको एकदम समझना है धीरे-धीरे। और दूसरा अंग्रेजी का प्रॉब्लम है तो आप एकदम धीरे-धीरे लिख के चलिए, और जहां दिक्कत होता है मैंने आपको बताया है, नंबर मेरे नीचे चल रहा है, आप उनसे मेरे बात कर लीजिए। ये था kcl, अगले लेक्चर में KVL, yes kirchhoff's voltage law पे बात करेंगे धीरे-धीरे आराम से, ठीक है। यदि लेक्चर समझ आता है बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है हमसे तुरंत बात कीजिए, कहाँ दिक्कत हो रही है मेरे पढ़ाने में या आपको समझने में, मैं किस टॉपिक को समझा नहीं पा रहा हूँ, जरूर बताइए। चलिए इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, थैंक यू।